Conversion of one form of molecule into another जैसा कि मैंने पहले बताया था कि organic molecules को चार तरह से रप्रेजेंट कर सकते हैं एक फिश्य, दूसरा नियुमान्स, तीसरा सहोर्स और चौतार फ्लाइंग्वेस तगर मैं चाहता हूं कि इन चार्थ को इंटर-convert करना कि अगर कोई molecule एक form में दिया हूँ और उस particular सहने दूसरा form में convert करना हो तो हम उसको conversion कैसे करेंगो क्ले, जैसे मालो मैंने ले लिया एक molecule है mesotardelic acid यह मैंने molecule बना दिया mesotardelic acid और मैं चाहता हूं इस mesotardelic acid को nuance में convert करने मतलब पहले हम fissure form of molecule को चाहते हैं nuanced form of molecule में convert तो इसके लिए process ही use करना है कि वर्टिकल लाइन पे वर्टिकल लाइन पे जो भी atom हो जै हम acid हो, जै हम OH हो जै हम H हो, या कोई भी atom हो जो वर्टिकल पोजीशन को मौजून दे उस वर्टिकल पोजीशन को हमीशा ही 1, 2, 3 और 4 देते हैं हमें priorities नहीं देखनी है हमें केवल वर्टिकल पोजीशन atom को देखनी है और वर्टिकल पोजीशन के atom को देखते हुए हमने numbering देदिया 1, 2, 3 और 4 अगर इस particular को अगर मैं निवांस पो लिखना चाहता हूं निवांस के लिखने के लिए एक बनाले point और एक बनाले circle इस particular second पे right hand side में OH है left hand side में H है और A है इसका अगर सबसे पहले हम इसमें भी vertical position को indicate करेंगे इसका अगर ये position vertical इसमें भी ये position है vertical इसका अगर होगा 1 ये होगा 2, ये होगा 3 और ये होगा 4 फिर सब वह रहा हूं vertical position में जो भी atom अगरोप हो clear? बिना priorities के इस particular को 1, 2, 3 & 4 पे place कर दो 1 पे जो भी atom अगरोप हो इस case में COH 4 पे जो भी atom अगरोप हो इस case में यहां पे COH अब चेक करें इस case में अगरोप है second पे पोशन पे लेखें second पे right hand side में OH left hand side में H second पे यहां भी right hand side में OH left hand side में H ये लिख लेए ना, third पे right hand side में OH, left में H तो यहां भी third पे right hand side में OH left hand side में H तो यह से radicular molecule है this molecule is in eclipse form this molecule is in eclipse form अगर मैं चाहता हूं इसे का staggered form बनाना तो अगर मैं इसको staggered form में बनाना चाहता हूं 60 degree, 180 degree इसमें rotation कर जाए anti-stagger बनाना चाहते है अगर मैं 180 का rotation कर दिया तो अगर मैं 180 का rotation करता हूं तो इसमें पीछे वाले को as such fix रख लो और सामने वाले को 180 rotate कर दो तो इसका मतला अगर मैंने सामने वाले को 180 का rotation कर दिया और यह उपर चला जाएगा और यह ऐसे बन जाएगा पीछे वाला अपनी position पे यह एसे अपनी जगब पे इस परडिकुलर का अपनी जगब पे और इस परडिकुलर एच बिए अपना अपनी जगब पे तब यह से मोलीकूल बनेगा इस मोलीकूल भी एकलिप्स बनाने के बाद निट्टी का रोडेशन करके इसका इस्टेगर बनाना है और यह समय ने मॉलीक्यूल बनाया है इस मॉलीक्यूल विल बी इन निवान प्रोजेक्शन अगर मैं चाहता हूं फिशर को सबसे पहले इस परडिकलर पर एंगल देते हुए यहां का यह वर्डिकल लाइन है यहां का यह वर्डिकल लाइन है तो यहां मैंने यह वर्डिकल लाइन दिया वर्डिकल का 1,2,3 और 4 तो यहां भी 1,2,3,4 यह नम्र journaling देक भी इस परडिकलर पर 1 पर एसल है इसचल लगा दी 5 पर एसल है इसमें भी हमने ऐसल लगा दिया। amp तो पर यहां भी राट इंड साइड में वह इसको रखना है लेफ में एक्ट पर इसका रिस्टाइब आना चाहता हूं तो 180 को रोडेट करना तो फिर यहां पर मैंने करिया का था वह अपर मने कर था यहां पर यहां पर यहां पर यह अधर और यह इस पोजिशन पर यहां का पाड अब यह इंदर और यह इदर मतलब तब नेचे अगर्सेट ऊपर चले गए नेचे अगर्सेड को तुमने ऊपर लีए यहांपे इस ठा वह इदर चला है और यहां इसे यो 유सट हरा को पर डीकल ऑच हो रटीकलर इतर चला गया यह सो नगिलीकलर छला मलेगा यह धस फोर्म विल बी चल्ट चलुपाकेचलोश्र नियुक्त को सबाय नियुक्तलोश्र नुक्तल्सौर्णने हैं और इकलेट पर इस परिटिक्लर को इस टेगर में वंढ़ाइं। और मालना जी हुखए को आता है कि फिस्यर को फ्लाइंग वैस में वैस में गवार्ट करना है। तो जी पर-डिक्लर के लिए हमें कॉंसे multipod else कॉंसेट करना है तो इस का इस पोजीशन पे हमें लिखना है R और इस पोजीशन पे हमें लिखना है है S वह सबसे आते हैं सामय करने वाला है वह एकम कहन सा होता है H एक को पहले साही हिड्रजन को देंग पीछे लेलो अगर मोमेंट हमें clockwise ही है तो इसका मतला यह first priority होने जी है, यह second priority होने जी है, यह third priority होने जी है तो यहाँ पे आप लगा लो OH, यहाँ पे लगा लो COOH और यह तीसरा बलो और इसी के basis पे 1st to 2nd, 2nd to 3rd, अपने मोमेंट clockwise होच लिए अपने जीए फशर को मेंटी होनाँ जी आफने जाए कि ऑना जाए को फिशयर को «फ्लाइन वेस Birth करेंजू जो इसे रहने ॏौन्हें चाएर में जी प्लिश घरा जैए 신े लैए है पहले उसका Eclipse फिर इसका Stagger कभी सोहोर्स को Fischer में Convert करना हो अगर Bond Bond के Opposite है अगर वो Stagger form है तो पहले Stagger को Eclipse बनाईए Eclipse बनाने के बाद Vertical Position के चीज़ों को देखते हुए उसका Fischer बनाईए अगर कभी Question में निवांस का Stagger लिखा, Bond Opposite हो तो इसमें भी इस Stagger को पहले उसके Eclipse में Convert करीए और Eclipse में Convert करने के बाद जो Vertical Position बनाईए उसको देखते हुए उस परडिकलर का Fischer बनादिए इस परडिकलर के बनाने के बाद ही हमें इस परडिकलर का Stagger form सोचना है बिना वार्टिकल को पकड़े, बिना Eclipse को पकड़े, अगर हम डायक कोई formula लगाए और डायक कोई चीज़ें गजारे में सोचें तो possibility है कि हमारा question गलत हो जाए, क्योंकि यह Studio Chemistry है चीज़ें दिखाई देंगी एक जैसे हैं, लेगि उसमेरी को एक जैसें नहीं होगी बालेचोन में यह लेख दाए और दोसरा मॉल् अगर मैं इसको 60 degree खुना दूँ एसेड असेड के उपर चला जाएगा, OH-OH के उपर चला जाएगा, HH के उपर चला जाएगा तो इसकाल यह जो फॉर्म है, यह फॉर्म भी है, मीजो अब इसको लिए इसको एक आस्तिटी टेड पे शीड को बॉपर और वर्य ठ्रीज को लिए अजर विए अच बॉपर्य पोटी क्लर से लिए रहे यह को घ्र यह देखिए यह तो D होगा या तो L होगा लेगिन यह मॉलीक्यूल यह मॉलीक्यूल नहीं है तो इसका मतला अगर कभी रिलेशन बदा करना हो इंके बीच में रिलेशन बदा करना चाहते हो तो सबसे पहले अगर मॉलीक्यूल निवांस में लिखा हो या मॉलीक्यूल सबसे अच्छा करिक पर अगर नॉम्न क्लेश्य सेम है और सिंदेटम अंगर जरा सिंदेट में लेकिन अगर एक कार्य गूसरे का एस्टाइब यह इंटेश्यम वह है। लेकिन अगर आरेस को में एक जगर सेम हो दूसरी यह पे डिफरेंस आ जाए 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 आर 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 दूसरा आ जाए आरेस इस तरह के जो केसे होंगे जो मैं पहले बता शुक्वा हूं वह आपस में डास्टीर में तो तरह कर कि अगर कभी में मॉलिकूल्स दो अलग लग और फिशर और फ्लाइं पेस एक कॉंसेप्ट यूज़ करना है आरेस कि मेली यूज़ होते हैं और आरेस को सबसे पहले फिशर में करना है और करने के बाद आरेस नमें प्लेजर के बेसिस्ट उनमें रिलेशन बताना है